तो फ्रेंड्स अभी मैं फिलहाल मौजूद हूँ pathancattlefarm में। pathancattlefarm मतलब उसको कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो भाई है नहीं। और आज का जो व्लॉग होने वाला वो होने वाला है टेन, मतलब दस बहुत बड़े बड़े गाय जो आज हम लोग आप लोगों को डिस्प्ले करेंगे, जिसमें से फ्रेंड्स हर चीज़ का आप लोगों को जो है हर एतबार से मैं आप लोगों को आज शोकेस करूंगा जा-, जानवर को। देखिए जानवर pathancattlefarm का खूबी इसलिए होता है क्योंकि वो जो जानवर एक एक जानवर जो निकल रहा है ना वो सब अपने आप में है, ठीक है। इसीलिए आज सभी जानवर को दस जानवर को एक साथ लाइव मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको आऊँ तो यहाँ पर जितने भी आप लोगों को जानवर दिख रहे हैं ना, कोई आप लोगों को छाई दिखेगा ही नहीं, मतलब सब जानवर माशाल्लाह व्हाइट है, मिल्की व्हाइट, और सभी जानवर जो है टॉप नॉच कंडीशन में, और सबका अपना अपना एक खूबी है, ठीक है। सिंगल नहीं निकलवा रहे, लाइन से आप लोगों को सब जानवर प्रीमियम एक साथ दिखाएंगे, क्योंकि आप लोगों का जो है ना बहुत डिमांड था भाई कब पठान का कलेक्शन हम आप लोगों को दिखाए। तो भाई अब लो गुड़ खाओ और भाई खुश हो जाओ। तो चलो जानवर एक एक करके आप लोगों को सब दिखाते हैं।
तो माशाअल्लाह प्रिंसेस फ्रेंड सबसे ज़्यादा मोस्ट ब्यूटीफुल वाइट मिल्की बाछी आप सबके सामने मौजूद है pathancattlefarm का। तो सबसे पहले मैं हम लोग माशाअल्लाह इसको ही निकलवाए हैं क्योंकि ये भाई बहुत नायाब है। और ये जानवर का जो एक शक्ल है और जो एक हम्प है ना, वो तो भाई जोड़ा मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि भाई इतना खूबसूरत और इतना जो है नूर वाला बाछी बहुत कम मिलता है, मतलब समझो सौ में दो से तीन। और उसके अलावा मैं फ्रेंड्स जो है इसकी स्किन क्वालिटी मेंटेन्ड है और आंखों के ऊपर जो एक वाइट पलक आया है ना, वो तो भाई दिल जीत ले रहा है। मतलब इसके बारे में और क्या बोला जाए, हरियाणा बाछी मतलब प्रिंसेस इसका नाम जो है इसके ऊपर बखूबी जच रहा है। ओके फ्रेंड्स, इसका फ्रेश फेस लुक देखिए आप लोग कितना खूबसूरत है और एक्टिव भी उसी हिसाब से है फ्रेंड्स। ओके तो माशाअल्लाह ये है princess of pathancattlefarm and one of the best बाछी। और उसका खूबसूरती जो है ना, इसका शक्ल है भाई एंड है फ्रेंड्स, एंड मैं लिटरली बता रहा हूँ, इतना खूबसूरत बाछी बहुत कम निकलता है। ओके तो चलो दूसरा लेके आते हैं। ये देखो भाई सुंदरी सुंदरी सुंदरी, चाल ही अलग है, हरियाणा का चाल फ्रेंड्स बहुत अलग होता है। और ये जो चीज़ है ना, ये देखो मारी बहुत एक्टिव है, बहुत एक्टिव। तो quality is one of the best, पलाई is on the best. जो पठान एक लेवल का जो जानवर माशाल्लाह बनाते हैं हर साल, वो लेवल बहुत ज़बरदस्त होता है। तो ये माशाल्लाह सुंदरी pathancattlefarm की बहुत ही ज़बरदस्त बाछी। Okay, quality is one of the best, full milky white बाछी है। थर्ड नंबर माशाल्लाह हरियाणा की गाय आ चुकी है। और ये भाई जो जानवर निकल रहा है ना यार, झालर देखो यार, ओए होए दिल खुश। ये जो क्वालिटी है भाई, वो जो मतलब स्किन क्वालिटी होता है, वो जो ब्रांड लेवल फीलिंग होता है भाई पठान में तो माशाल्लाह दिख रहा है। और जो एक जानवर बनी है ना, मतलब वो तो भाई दिल जीत ले रही है। झालर देखिए आप लोग, स्पेशली बॉडी में मतलब एक पोर्शन भी इसका जो है छाई नहीं है, मैं आपको बतला रहा हूँ। फुल फ्रेंड्स मिल्की वाइट है। चलो अब फोर्थ नंबर लेके आते हैं।
ये आ गई चौथा नंबर हरियाणा, माशाल्लाह यार क्या क्वालिटी मैं बताऊं आप लोगों को। ओके, उम्मीद मतलब के जो उम्मीद लेके आते हैं वो उम्मीद से भी ज़्यादा बेहतर जानवर दिख रहा है हमको, ठीक है। झालर देखिए यार, जो बॉल है झालर में माशाअल्लाह, अल्लाह पाक नज़रे बद से बचाए, जानवर फुल मिल्की वाइट है और क्वालिटी जो है ना वो दिल जीत ले रहा है। मैं सच बता रहा हूँ, इस लेवल जानवर को मतलब मेंटेन करना, इतना वाइट लेवल मेंटेन करना, इतना मक्खन का तरह स्किन क्वालिटी मेंटेन करना, इट्स रियली वेरी टफ। और जो खूबसूरती आँखों की, झालर का पोर्शन देखिए, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए, बहुत ज़बरदस्त बनावट है जानवर में, नो डाउट। और हरियाणा में इतना ज़बरदस्त झालर होना बहुत मुश्किल है। और जानवर की खूबसूरती जो है ना वो बखूबी बता रही है कि जानवर किस लेवल का है। ओके, ये चलो एक राउंड हम लोग इसको घुमाते हैं, फिर बांध देंगे और पचवा नंबर लेके आएंगे, ठीक है। साइज देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह, अलग लेवल का चीज़ है यार, बहुत ज़बरदस्त है। ये देखो, मतलब आप लोग ज़रूर विटनेस करना आके एक बार। ये देखो भागी भागी, चलो बहुत एग्रेसिव और एकदम एक्टिव बाछी है, ठीक है। इसको बांधते हैं, लेके आते हैं पचवा नंबर। हाँ तो भाई अब लो पचवा नंबर, ये इसका जो हम्प है ना भाई, जोड़ा मिलना तो भाई बहुत मुश्किल है। मतलब इसका जो हम्प एक डेवलपमेंट लिया है, मतलब वन ऑफ द बेस्ट है। दस में सिर्फ एक ऐसा जानवर होता है जिसमें हम्प इतना ज़बरदस्त आता है। और जानवर जो भरा हुआ है ना, मतलब आप लोग सामने से एक बार देखिएगा तो आप लोगों का मतलब नज़र जो है वो रुक जाएगी, ठंडक मिलेगी आंखों को आप लोगों को जानवर को देखते हुए। बॉल देखिए सीना का, माशाअल्लाह, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए, बहुत ज़बरदस्त तैयार किए हैं। और माशाअल्लाह शौकीन का शौक़ माशाअल्लाह एक ज़बरदस्त चीज़ जो बनाते हैं हमेशा यहाँ के जो ओनर हैं pathancattlefarm के, जो शौक़ है उनका, उस हिसाब से जानवर को देख करके अनडाउटेडली जानवर बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। हम देखिए आप लोग, तो मैं माइक लगा करके आप लोगों से बात कर रहा हूँ, उम्मीद है समझ में आता होगा। हम थोड़ा अच्छे से आप लोग देखिए, इसीलिए आप लोगों को थोड़ा करीब से दिखला रहे हैं थ्री सिक्सटी डिग्री। तो जानवर माशाअल्लाह ये हो गया हम लोगों का पचवा नंबर, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त हरियाणा है। हम जो है ना इसका वो one of the best part है इस बॉडी का। तो चलो इसको भी हम लोग बांध देते हैं, सब जानवर को एक एक करके लेके आ रहे हैं आप लोगों के सामने। पचवा नंबर बांध देते हैं, अब लेके आएंगे आप लोगों के सामने छठा नंबर हरियाणा। ये देखो भाई, ये निकली एक्टिव बाछी, ये देखो, ये हुआ भाई हरियाणा का फील। हरियाणा में माशाअल्लाह जानवर जो है ना अलग एक खूबसूरती रहता है चेहरा में, और एक्टिवनेस तो भाई भर भर के रहता है। जानवर का जो वाइटनेस है स्किन का, ये देखो लेंथ एवरीथिंग फ्रेंड्स, मतलब एंड लेवल जा रहा है, एंड लेवल। मैं सच बता रहा हूँ, शौकीन जो होते हैं उस हिसाब से जानवर को तैयार करते हैं। और भाई शौक तो बखूबी इस जानवर के बॉडी के स्ट्रक्चर से, स्किन क्वालिटी से दिख रहा है।
चलो ये आ गई फ्रेंड्स सुंदरी एक लाइन में। तो छह हरियाणा गाय माशाअल्लाह एक लाइन में खड़ा कर दिए हैं। सामने का पूरा लाइन जो है वो भर चुका है हरियाणा गाय से। भाई जो चीज़ है माशाअल्लाह एवरीथिंग, मतलब क्या बोलूँ यार, लफ्ज़ नहीं है मेरे पास। हम्प, स्किन क्वालिटी, साइज, झालर का पोर्शन, सामने की फेस की खूबसूरती, हम्प देखिए स्पेशली, सब एतबार से हर एंगल से जानवर हंड्रेड ऑन हंड्रेड है। क्या लग रहा है फ्रेंड्स, व्यू देखो आप लोग, आंखों को एक जो ठंडक मिल रही है ना वीडियो को देख करके, वो मतलब अलग है माशाअल्लाह। जो हम्प का जो हर जानवर का डेवलपमेंट है, हर जानवर का स्किन का जो क्वालिटी है, जो सॉफ्टनेस है, वो नेक्स्ट लेवल हो चुका है। और मैं सच बता रहा हूँ, पठान पठान क्यों है, उसका रीज़न यही है कि जो आप सबके सामने रिजल्ट्स मौजूद है। ये देखो एक्टिवनेस देखो सब जानवर के, सब जानवर माशाअल्लाह अपने आप में, सब में एक ऐसा खूबी है जो भाई दूसरे में नहीं है, और दूसरे में ऐसा खूबी है जो तीसरे में नहीं है। तो सब जानवर अपने आप में है, कोई किसी से कंपेयर्ड नहीं है, सबका अपना अपना एक खूबी है, ठीक है। तो सब जानवर को माशाअल्लाह लाइन में खड़ा कर दिए। ये हमारी रही प्रिंसेस, बगल में बड़ा हम्प वाला माशाअल्लाह हरियाणा गाय, उसके बगल में भी सब जानवर लाइन बाय लाइन बंधे हुए हैं। अब सबके सामने विटनेस हो रहे हैं हरियाणा का कलेक्शंस। आंध्रा का अलग है, हरियाणा का कलेक्शंस आप सबके सामने अभी स्क्रीन में आप लोगों को दिख रहा है। ये रहा ऊपर से व्यू, सबका हम्प जो है आप लोगों को ऊपर से जो है समझ में आएगा। ओके, ये देखो, ये है सातवां नंबर। ओके, जब मैं छह को दिखला रहा था तो ये बीच में निकली। इसका भी आप लोग पूरा साइज देखिए, फुल मिल्की वाइट है ये भी। ओके, और ये है पूरा का पूरा छह जानवर का लाइनअप सामने में, जिसमें छह जानवर एक साथ लाइन में खड़े हैं। ओके, अब लेके आते हैं आठवां नंबर। ये देखो आठवां नंबर निकल चुकी है, और ये जो है भाई अलग लेवल का जो है इसका साइज है, मतलब खड़ा हरियाणा जिसको हम लोग बोलते हैं, सर खड़ा रख के जो व्यू देने वाला चीज़ है। ये देखो माशाअल्लाह, मतलब जो पेयर है ना भाई एक एक जानवर का, हरियाणा का जो एक एक पेयर है, एंड लेवल एंड मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। ये सब जानवर अगर आप लोग सामने से विटनेस कीजिएगा ना, सामने से निकलवा करके, आप लोग लिटरली खड़े रह जाइएगा जानवर को देखते देखते। इतना साइज में बड़े हैं, इतना फिनिशिंग है जानवर में, मतलब सब जानवर अपने में आप है, मैं आपको क्या बताऊं। ओके, सब एक एक करके निकल रहे हैं, और उम्मीद है मेरा वॉइस आप लोगों को क्लियर आता होगा, माइक लगा करके हूँ। देखो यहाँ तो सबसे पहले सुंदरी बंधी हुई है, दूसरे नंबर में जो है वो है प्रिंसेस, थर्ड नंबर में जो है हम बड़ी हम्प वाली गाय जो कि बहुत ज़बरदस्त कॉम्पैक्ट फ्रेम में भरी हुई है। चौथे नंबर में जो है सीना बहुत अच्छा था इसका, जिसका मतलब झालर वगैरह बहुत अच्छा था। और पांचवा नंबर में भाई अलग ही है, इसका नाम तो भाई होना चाहिए छोटा डॉन। ओके, मतलब अलग है, अलग चीज़ है। तो लाइन से सब जानवर मिल्की वाइट हम्प वाले बंधे हुए हैं, सब आपके सामने हैं, सब एक साथ लाइन में खड़ा कर दिए बाहर निकाल करके, ताकि आप लोगों को कोई भी शको शुबा ना रहे जानवरों को पहचानने में। ओके, तो डीवी फैमिली आराम से देखो pathancattlefarm के प्रीमियम जानवर, और ये सामने सुंदरी बंधी हुई है।
और यहाँ पर रहे दो हरियाणा गाय जो कि फुल मिल्की वाइट है। ओके, ज़बरदस्त क्वालिटी है। अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए दोनों को और बाकी सभी जानवरों को जो भी पठान में माशाल्लाह मौजूद हैं। ओके, तो सब जानवर एक साथ लाइन में बंधे हुए हैं और व्यू दे रहे हैं आप लोगों को कि भाई देखो मुझे, और मेरा देख करके मेरे ऑडियंस को भी दिखलाओ कि भाई क्वालिटी कैसा मेंटेन हुआ है पठान में। थोड़ा हम्प का क्लोजअप देखो, ये रहा तीनों का हम्प राइट साइड का, ठीक है। हम्प का क्लोजअप देखो आप लोग, ये रही प्रिंसेस, प्रिंसेस का हम्प, और ये रहा सुंदरी, ठीक है। सबका माशाल्लाह साइज, वेट, स्किन का quality, everything is on top. ये लो भाई आठवां नंबर निकला इसका। तो भाई जो एक चंचलपन है ना, मैं लिटरली बता रहा हूँ, आज तो ये बहुत ज़्यादा शांत है। अचानक से निकलते संग जो है ना दौड़ मारती है सबसे पहले, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, ठीक है। तो ये है भाई बहुत ही ज़बरदस्त आठवां नंबर माशाल्लाह हरियाणा जो कि अभी निकली है। इसको लाइन में बांधते हैं, सबसे पहले आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखो आप लोग, फुल वाइट ये भी है, ठीक है, और पूरी की पूरी माशाल्लाह बनी हुई है। ये आप लोग पूरा का पूरा इंश्योर करके चलिए, ज़बरदस्त एक एक करके जो जानवर निकल रहे हैं ना, आँखों को मतलब मैं सच बता रहा हूँ, काउ लवर्स के लिए तो भाई पूरा आँखों के ठंडक है। मतलब भाई जो क्वालिटी माशाल्लाह मेंटेन हुआ है, एवरीथिंग, हर जानवर का, चाहे वो मीडियम जानवर बोलो, चाहे वो आप लोग बड़े जानवर बोलो, चाहे आप लोग बैल बोलो, चाहे आप लोग कोई भी जानवर के बारे में बात करो, पठान में माशाल्लाह एवरी जानवर का क्वालिटी बहुत अच्छा हुआ है। ये देखो नौवां नंबर निकली है, एक एक करके दस जानवर पूरे हरियाणा के निकल रहे हैं। और ये जो है सबसे ज़्यादा टॉप है माशाल्लाह हरियाणा में, मैं सच बता रहा हूँ आप लोगों को। इसका हाइट, इसका लेंथ, इसका एवरीथिंग बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है, क्योंकि ये टॉप है माशाल्लाह। ये देखो दौड़ मारी, मतलब ये समझ के चलो ये जो जानवर है ये वन ऑफ द टॉप है हरियाणा में, ठीक है। क्वालिटी आप लोग देखिए, मिल्की वाइट और एकदम मक्खन का तरह स्किन क्वालिटी मेंटेन है, ठीक है। आप लोग इतना ज़बरदस्त जानवर जो है ना वो बहुत कम देखे होंगे, क्योंकि क्वालिटी ऐसा हर जगह नहीं मिलता है। बहुत कम ऐसे जगह हैं जहाँ पर इस लेवल का माशाल्लाह क्वालिटी है। और मैं सच बोल रहा हूँ फ्रेंड्स, सच बता रहा हूँ, जो इस लेवल का क्वालिटी है ना वो देना बहुत मुश्किल है। जानवर को रखना पड़ता है और रख करके उस लेवल का खान पान देना पड़ता है, तब जा कर के जानवर इस तरह का जो है वो तैयारी में आता है। बॉडी का क्लोजअप देखिए, और ये रहा इसका जो है हम्प बहुत ज़बरदस्त है। एवरीथिंग यार, मतलब ये जो चीज़ है ना बहुत कम, मतलब समझ के चलो आप लोग मिलेगा आप लोगों को, इतना एंड लेवल जानवर है ये, सच बता रहा हूँ आप लोगों को। ऐसा जानवर मिलना ही बहुत मुश्किल है, और जब मिल जाए तो भाई संभाल के रखो और अच्छे से तैयार करो, सच बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसको अभी बांध देते हैं। माशाअल्लाह, अल्लाह पाक नज़रे बद से बचाए, क्या चीज़ है यार। चंचलपन बहुत है इसके अंदर, एकदम मिल्की वाइट जिसको हम लोग कहते हैं।
तो चलो इसको बांध दे रहे हैं क्योंकि सब जानवर आप लोगों को दिखलाने हैं, विटनेस करवाने हैं। ये है नौवां नंबर जानवर, आठवां नंबर तो निकल गया था, ये है फ्रेंड्स नौवां नंबर। इस वीडियो का लास्ट नंबर एक लेके आते हैं, फिर फुल लाइनअप का एक ठो आप लोगों के सामने वीडियो दिखलाएंगे, क्लिप दिखाएंगे, उसके बाद वीडियो को एंड करेंगे। ज़्यादा देरी नहीं करेंगे वीडियो में। दस हरियाणा गाय दिखलाने हैं आप लोगों को, तो जल्दी जल्दी भी दिखलाना होगा। चलो ये हो गया भाई, लाइनअप में आया नौवां नंबर, ठीक है। आखिरी नंबर जो है दसवां नंबर, उसको लेके आते हैं, फिर फुल लाइनअप का आप लोगों के सामने एक एक करके जानवरों को दिखाएंगे। देखो यहाँ तक पूरा आप लोगों के सामने विटनेस करा दिए हैं नौ जानवर हरियाणा के। ये आई भाई दसवां नंबर हरियाणा। इसका लेंथ, इसका लेंथ जो है ना, मतलब मैं आपको क्या बताऊं, और मेरे पास शब्द नहीं है। इसका जो लेंथ है, इसका जो साइज़ है, बहुत ज़बरदस्त। हर जानवर, मैं क्या बोला आप लोगों को फ्रेंड्स, नोटिस आप लोग शायद किए होंगे कि सब जानवर के पास ऐसा कुछ अपना खासियत है जो दूसरे में नहीं है, और दूसरे में ऐसा कुछ खासियत है जो तीसरे में नहीं है। सब जानवर में कुछ अपना एक खूबी है। तो भाई इसमें जो है ना वो लेंथ का खूबी है, और जो साइज़ तो सभी जानवर के अच्छे हैं, वो तो मैं अब कहने की कुछ बात ही नहीं है। क्लोज़अप देखिए बॉडी का, क्लोज़अप में आप लोगों को बॉडी समझ में आएगा, ठीक है। ये है माशाअल्लाह क्लोज़अप दसवां नंबर हरियाणा गाय का। और भाई मैं सच बता रहा हूँ, क्या तैयारी हुआ यार इस साल। मैं सच बता रहा हूँ, एक मर्तबा, एक मर्तबा फ्रेंड्स अपने दोस्तों के साथ आइए, विटनेस कीजिए। लेने ला लेना वो तो भाई तकदीर की बात है, लेकिन एक मर्तबा आकर के विटनेस तो कीजिए। आप लोगों को क्या है कि एक शौक बढ़ेगा, आप लोगों के सामने बड़े जानवरों को देखने का जो है ना वो क्रेज़ बढ़ेगा। तो चलो इसको भी हम लोग लाइन में लगा देते हैं। ये हो गई भाई ज़बरदस्त क्वालिटी का दसवां नंबर हरियाणा, जो हम लोग लाइन नंबर टू में बांध रहे हैं। अब आप लोगों को देंगे फुल टूर दोनों लाइन का, जो जानवर दसों बंधे हुए हैं एक साथ पूरा कैमरा लेते हुए चलेंगे, सब जानवरों को दिखाते हुए आप लोगों के सामने विटनेस करवाएंगे। तो ये रहा जूम। चलो ये रहा भाई आप लोगों के सामने सब लाइनअप में जानवर। सबसे पहला ये, दूसरा ये, थर्ड नंबर ये रहा फ्रेंड्स आप लोगों के सामने फोर्थ नंबर, ठीक है। ये माशाअल्लाह यहाँ पर चार जानवर हैं। ये रहा पांचवा नंबर जो मैं बताया था आप लोगों को, एंड लेवल हरियाणा, जिसका जो साइज़ है, खड़ा हरियाणा जिसको बोलते हैं, वो ये है भाई। Undoubtedly one of the best बनावट। मैं चारों में अगर कोई चुनना होगा तो भाई मैं इसको चुनूंगा। क्या जानवर बनाए यार, अल्लाह पाक नज़र बद से बचाए। उम्मीद है अच्छी जगह उतरेगा, जहाँ पर भी उतरेगा इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा लोडिंग वीडियो बनाने का आप सबके सामने। और ये रहे सब जानवर हरियाणा के एक साथ लाइन में भाई ने बांध दिया है। और अब आप लोगों को मैं पूरा एक एक करके दिखला रहा हूँ, ओके। तो ये रहे पीछे के पांच जानवर, ओके, जो सभी एक पर एक है। और ये रहे पांचों जो पहले में निकले थे, जिसका आप लोगों के सामने ऑलरेडी हम दिखा चुके हैं। उम्मीद है आप लोगों को सब जानवर जो है ना वीडियो में देख करके एक आउटर अंदाज़ा हो गया होगा, बट और अच्छे से आप लोगों को देखना है तो काइंडली विजिट करें पठान। जैसे कि इंटरव्यू में भी कहा गया है, पठान का गेट सभी शौकीनों के लिए खुला हुआ है, भले ही वो ले या ना ले, लेकिन हाँ आ करके एक मरतबा विटनेस ज़रूर करें, आ करके एक मरतबा शौक़ ज़रूर करें, क्योंकि बड़े जानवरों को देखने का बहुत लोगों को शौक़ होता है। सब तो ले नहीं सकते, सबके मीडियम बजट होते हैं, किसी के बड़े बजट होते हैं, लेकिन मीडियम बजट वाले भी शौक़ रखते हैं बड़े जानवर देखने का। ये देखो, ये रही भाई सुंदरी, अंदर जा रही है सुंदरी, अचानक से निकली है। इसको अब हम लोग ले जा रहे हैं क्योंकि ज़्यादा देरी रखना सही नहीं है, क्योंकि जानवर भी थक जाते खड़े खड़े और जानवर बड़े बड़े हैं, तो इसीलिए इसको हम लोग ले जा रहे हैं। व्लॉगिंग एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स, मेरा मोटिव यही है कि आप लोग व्लॉग को एंजॉय करें, फिल्म की तरह देखें आप लोग आराम से टीवी में या मोबाइल में। ये रहा बाकी सब लाइनअप के जानवर, अब सब खुलना शुरू हो चुके हैं, ठीक है। एक एक करके सब जानवर अभी अपने कुंडी की तरफ वापस जा रहे हैं। ओके, सब बड़े जानवर माशाल्लाह बंधे हुए हैं, आप सब देखिए एक एक करके। ये देखो भाई डॉन को, भाई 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 अलग एक जो है ना इसका जो झालर का फ्रेम है वो तो भाई बहुत ही नेक्स्ट लेवल है। चलो ये भी अब जा रही है, इसका आप लोग एक बार वॉकिंग शॉट्स देख लो। और अच्छे से अगर आप लोगों को देखना है जानवरों को तो पठान विजिट करें, चार बजे से लेकर के दस बजे तक भाई रहते हैं फार्म में, आकर के देख सकते हैं जानवरों को। ओके, तो चलो अंदर अभी इसको ले जा रहे हैं, एक एक करके आस्ते आस्ते ले जा रहे हैं ताकि जानवर जो है आराम से अंदर कुंडी में चल जाए। ओके, तो चलो ये भी माशाअल्लाह गई अंदर कुंडी में। और बाकी ये वाला तो भाई क्या बोलूँ यार, मतलब मैं जब देखता हूँ तो सबसे पहले माशाअल्लाह कहता हूँ क्योंकि नज़र नहीं लगती है, और आप लोग भी माशाअल्लाह ज़रूर कहना। इसका कोई अच्छा सा नाम है मैं ज़रूर बताऊँगा आने वाले वीडियोज़ में, सिंगल सिंगल जब वीडियोज़ बनाऊँगा। और ये रहा माशाअल्लाह बड़े हम्प वाला हरियाणा, तो इसको भी अंदर ले जा रहे हैं, एक राउंड घुमा रहे हैं, अंदर ले जा रहे हैं, ठीक है। इस वीडियो में टोटल मैं जो है ना वो दस जानवर दिखा चुका हूँ हरियाणा के, और जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे वो सब मैं, मैं सिंगल वीडियोस जो है वो अपलोड करूँगा पठान का। तो ये रहा फ्रेंड्स थर्ड नंबर जो है वो खुल रहा है। सबका एक round is more than enough. जानवर पहले जब आए तो उसका आप लोगों को शॉर्ट्स दिखाया, जब जा रहे तब इसका ये देखो भाई यार दिल जीत ले रहा है यार, मैं क्या बताऊं आप लोगों को। वीडियो बनाने में जो एक अलग मज़ा है व्लॉगिंग करते हुए वो तो भाई अलग है। देखिए मैं आप चाहता तो आप लोगों को रॉ व्लॉग नहीं देता, मैं आराम से वीडियो बना लेता, घर में आकर के जो है वो वॉइस देता, बट यहाँ क्या है कि आप लोगों को क्वालिटी अच्छे से दिखाता हूँ लाइव व्लॉगिंग करके, ठीक है। तो चलो इसको भी अब हम लोग अंदर ले जा रहे हैं। चलो अब ये प्रिंसेस भी खुल गई है, ये रहा प्रिंसेस का आखिरी शॉट्स। ये देखो, ये देखो भाई अलग व्यू, अलग व्यू, दुम उठा करके जो एक व्यू देती है ना प्रिंसेस, वो तो भाई सच में राजकुमारी की तरह।
चलो प्रिंसेस भी अंदर कुंडी में चल गई। अब ये देखो, ये भी सब खुल रहा है एक एक करके। इसका मैं आपको बताया था जो बहुत ज़बरदस्त हरियाणा गाय थी, और ये भी अब जा रही है अपने लाइन में वापस। चलो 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 भाई, पूरा का पूरा माशाल्लाह फुल बनावट में है जानवर। ज़रूर विज़िट करें और एक मरतबा इस जानवर को ज़रूर देखें जो भी इन सब बड़े जानवरों के शौकीन हैं पठान में। तो चलो अब बाकी कुछ जानवर रह गए हैं लाइन में, इसको भी अब हम लोग अंदर कुंडी में बांध देंगे। एक एक करके तो सब निकल ही रहे हैं। सब फ्रेंड्स मैं क्या बोलूँ, सबकी तारीफ़ें तो मैं ऐसे भी कर ही चुका हूँ, और इन सब जानवरों को एक्स्ट्रा तारीफ़ों की जो है वो ज़रूरत है नहीं, क्योंकि इनका बॉडी जो है वो खुद जवाब दे रहा है, ठीक है, कि मैं किस लेवल का बनावट जो है वो तैयार किया हूँ। चलो इसको भी अब हम लोग निकाल रहे हैं। ये तो भाई बहुत बदमाश है, ये तो आज शांत है, वो बहुत समझो बहुत बड़ी बात है, नहीं तो ऐसी शांत रहती नहीं है, ये बहुत उछलती है फ्रेंड्स। ओके तो चलो ये भी अंदर अब आस्ते आस्ते जा रही है। इसका फेस बहुत क्यूट है, छोटा फेस वाला जो है हरियाणा गाय है, और लेंथ वगैरह बहुत अच्छा है माशाल्लाह बॉडी का। और ये भी अब अंदर जा रही है कुंडी में, एक एक करके सब दिखला रहे हैं अंदर जाने का व्यू। ये रहा फ्रेंड्स आखिरी में जो निकली थी दसवां नंबर में, लेंथ जिसका बहुत अच्छा था। ये देखो, ये देखो भाई साइज़ देखिए आप लोग एक एक करके, ये देखो माशाल्लाह सब एक एक करके अंदर जा रहे हैं आस्ते आस्ते, एक राउंड बस घुमा रहे हैं और अंदर सब जानवरों को लेके चल जा रहे हैं। अब बस ये कुछ जानवर रह गए हैं, दो जानवर, इन सबको भी ले जाते हैं, फिर वीडियो हम लोग एंड करेंगे क्योंकि बहुत देर का वीडियो बन चुका है, और ऑलमोस्ट फ्रेंड्स बीस मिनट का बन चुका है। ये देखो खुल गया, और ये बहुत एक्टिव है, बहुत एक्टिव, एकदम बा-, प्योर बाछी जिसको हम लोग बोलते हैं, हरियाणा बाछी। ये देखो आस्ते आस्ते अंदर जा रहा है, काफ़ी बदमाश है वैसे। ये देखो, ये देखो भाई, ये देखो, चलो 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 माशाल्लाह गई। अब लास्ट में ये है, इसको भी ले जा रहे हैं। अब वीडियो एंड करेंगे क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो चुका है ऐसे ही। उम्मीद है आप लोग पूरा फिल्म की तरह आराम से लगा के देखे होंगे। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना फ्रेंड्स। ओके चलो ये भी गई।
बहुत बड़ी बड़ी गाय मैं आप लोगों को शोकेस किया हूँ। उम्मीद अच्छा लगा होगा। जो जितने भी जानवर निकले थे सब बातचीत है, बहुत ही प्रीमियम। और मोस्ट प्रोबेबली फ्रेंड्स आप लोग इस चीज़ को आफ्टर ईद आकर के विटनेस कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा लगा मुझे, बहुत बड़ी बड़ी गाय थी, आप लोगों को अच्छे से शोकेस भी किया हूँ। उम्मीद है पसंद आया होगा। व्लॉग को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अलविदा।